लॉट्स ऑफ डिसअपॉइंटमेंट हमेशा की तरह हमारी टीम से। एक दिन ऐसी Cricket खेलेंगे कि सामने वाला कहेगा नहीं यार क्या बात है इनकी, और एक दिन ऐसी Cricket खेलेंगे सामने वाला कहेगा ये मतलब ये वही टीम है। अब आप सोचें एक टीम जिसने 132 कल दिन कल के दिन किया, दो उनके आउट हुए और उन्होंने इतने ज्यादा ओवर्स खेले, बड़े आराम से कंफर्टेबल तरीके से खेले, वही टीम आज के दिन जब आती है तो एकदम से उनके जो खिलाड़ी हैं वो आते से आउट हो जाते हैं। अब सोचे ना खुद ही कि जब ओपनर्स ने सारे का सारा स्पेल खत्म कर दिया, मुश्किल जो स्पेल था उसको निकाल दिया, तो बाद में बाकी लड़कों ने क्या किया, बाकी लड़कों ने क्या किया, स्पेशली बाबर आजम ने। बाबर आजम ने क्या किया, बाबर आजम के ऊपर इतनी उम्मीदें थी कि बाबर आजम के ऊपर प्रेशर नहीं होगा, बाबर आजम की बाबर आजम वाली इनिंग्स देखने को मिलेगी, लेकिन बाबर आजम ने तो जिसको कहते हैं बड़ा ज्यादा डिसअपॉइंट कर दिया। और इस दफा तो बाबर आजम जिस शॉट पे आउट हुए हैं वो शॉट जिसको कहते हैं अपनी गलती मतलब नहीं कहें आप, बॉलर की क्वालिटी कहें कि बॉलर ने बाबर आजम को मजबूर किया है खेलने पे। तो अब ये भी नहीं आप कह सकते कि सॉफ्ट डिसमिसल था, बाबर आजम अपनी गलती से नहीं आउट हुए, बाबर आजम अपनी जिसको कहते हैं वीकनेस से आउट हुए इस दफा। बॉलर ने बड़ी अच्छी बॉल की। फिर सरफराज अहमद को आप देख लें, इतना सीनियर खिलाड़ी है, इसको नहीं पता स्टार्ट जो है वो कहाँ बॉल करेगा, क्लीन बोल्ड हो गए। सऊद शकील लंबा रन नहीं कर सके, सेट होके आउट हो गए। फहीम अशरफ सेट होके जिसको कहते हैं आउट हो रहे हैं। इमामुल हक जो भी है जैसा भी है, मैं एक चीज आपको कहना चाहूंगा कि अगर वो इमाम इतनी बॉल्स ना खेलता, अगर इमामुल हक इतनी गेंदें ना खेलता तो पाकिस्तान की टीम ने तो बहुत जल्दी आउट हो जाना था। ये इमामुल हक की जिसे कहते हैं ना खासियत थी कि उसने इतना रोके रखा गेम को और लंबा लेके चला, तभी पाकिस्तान ने दो दिन बल्लेबाजी कर ली, वरना पाकिस्तान ने कहां करनी थी। और मैं चाहता था कि इमाम जिसको कहते हैं इसको आगे कन्वर्ट करे, लेकिन इमाम भी आउट हो गए। अब ये चीज बड़ी इंपॉर्टेंट होती है कि इतना सेट होने के बाद आउट नहीं होना चाहिए, लेकिन फिर भी इमाम ने एक शानदार किस्म की इनिंग्स खेली, दिल खुश हुआ कि आप ये देखें कि एटलीस्ट उसने रेजिस्टेंस शो की, मतलब कि वो खड़ा रहा, एक जगह पे खड़ा रहा, बाकी भी तो खड़े हो सकते थे। अब ये टी ब्रेक हो चुकी है, पाकिस्तान का जो हाल हुआ हुआ है हम आपको सामने बयान है कि क्या हाल हो गया पाकिस्तान का। अब सवाल ये आता है कि ऑस्ट्रेलिया जो है जब बल्लेबाजी करने आएगा, ऑस्ट्रेलिया तो आके तेज खेलेगा, ऑस्ट्रेलिया तो तेज Cricket खेलेगा। ऑस्ट्रेलिया ने कोशिश करने जितना तेज खेल सके खेले, उसके बाद पाकिस्तान को दो दिन दे देने कि पाकिस्तान जिसको कहता है ना आके टारगेट चेस करे, वो यही करेंगे, उनको अपनी बॉलिंग पे यकीन है। और ये जो पिच है ना, ये पिच को मैंने देखा है, जब नथन लियोन इसके ऊपर पांचवें दिन या चौथे दिन के एंड के वाले सेशन के अंदर बॉलिंग करेगा ना, ये पिच पकड़ा नहीं जाएगा और पाकिस्तानी बल्लेबाजों को लग पता जाएगा, दूसरे एंड से ट्रेविस हेड भी आ जाएगा। इतना खतरनाक पिच है और हमने किसी स्पेशलिस्ट स्पिनर को खिलाया नहीं हुआ। एक दफा तो हमने उनके दस खिलाड़ी आउट कर दिए, अब जिसको कहते हैं दस खिलाड़ी इनकी आउट करना हमारे लिए बड़ा मुश्किल होने वाला है। तो मैं अगर बात करूं पाकिस्तान की टीम की, पाकिस्तान के स्कोर कार्ड की, तो पाकिस्तान का जो स्कोर कार्ड है वो कुछ इस तरह का है। 121 बोले 42 रन अब्दुल्ला शफीक अच्छी बल्लेबाजी की, अब देख के लग रहा है अच्छी बल्लेबाजी की कि खड़े रहे, लेकिन आउट हुए लियोन के हाथों। 199 बॉल 62 रन इमामुल हक लियोन के हाथों आउट हुए, स्टंप आउट हुए, छक्का मारने के चक्कर के अंदर ये स्टंप आउट हो गए। इसी के साथ साथ शान मसूद 43 पे 30, कैडी ने कैच पकड़ा स्टार्ट। अब आप देखें, एक चीज नोट करें, टेस्ट मैच के लिहाज से अगर आप बात करें ना तो इमामुल हक की 199 पे 62 जो रन थे वो टेस्ट के लिहाज से बड़े अच्छे थे। ये जो 43 पे 30 रन है ये भी अच्छे हैं, लेकिन आप ये भी चीज माइंड के अंदर रखें कि टेस्ट मैचेस के अंदर आपको क्या कहते हैं लॉन्गर पीरियड आपको खेलना होता है, जितना आप लंबा खेलेंगे उतना आपकी टीम का फायदा होगा। लेकिन बाकी चीजों के अंदर जैसे ओडीआई हो गया उसके अंदर आपको कम बॉल्स खेलनी होती है। अब यहाँ पे शान मसूद ने तकरीबन मेरा ख्याल है कोई 30 मिनट बल्लेबाजी की होगी। 30 मिनट की बल्लेबाजी के अंदर पाकिस्तान का फायदा नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान का फायदा तभी है जब जो प्लेयर है, एक प्लेयर है वो 2 से 3 घंटे बल्लेबाजी करे। अब अब्दुल्ला शफीक ने 42 रन किए, शान मसूद ने 30 किए, तो मेरी नजर के अंदर जो अब्दुल्ला शफीक के 42 है बड़े ज्यादा अच्छे होंगे, इसलिए क्योंकि उसने जिसको कहते हैं ना पूरे सेशन निकाले, बॉलर्स को थकाया है। शान के यही ओडीआई के अंदर अच्छे रन होने थे, लेकिन अटैकिंग Cricket के लिहाज से अगर बात करें तो शान ने अच्छा खेला कि शान अगर तेज खेलना चाहते तो अच्छा खेला, इसमें आउट भी आप हो सकते हैं। खुर्रम शहजाद जो बॉलर थे वो तो आए हुए थे। बाबर आजम 21 रन पे आउट हुए 54 बॉल पे। अब बाबर आजम ने बड़ा डिसअपॉइंट किया है। बाबर आजम जिसको कहते हैं ना 38 के स्ट्राइक रेट से खेल रहे थे, लेकिन बाबर आजम सेट हो चुके हुए थे, सेट हो चुके हुए थे, बाबर को लंबा खेलना चाहिए था। फिर सऊद शकील ने 28, सरफराज अहमद 3। तो ये जिसको कहते हैं ना पाकिस्तान का, अब सरफराज अहमद की अगर आउट की बात करें तो बड़े लोग उनको डिफेंड कर रहे हैं कि बड़ा अच्छा बॉल था। देखो हर अच्छे बॉल पे प्लेयर आउट होता है ना, अब प्लेयर वो अच्छा होता है जो अच्छे बॉल को अच्छा खेल ले, तो ये चीज मैटर करती होती है। लेकिन फिर भी खैर पाकिस्तान ने जो करना था कर दिया। बड़ा बुरा जिसको कहते हैं ना पाकिस्तान की शुरुआत हुई है आज के दिन की। आप देखते हैं कि ये दिन का एंड कितना किस तरीके से होता है, क्या पाकिस्तान अच्छी Cricket खेल पाएगा? Let's see.